हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही चैनल Aman Prayas GK GS पे। तो आज है 27 मार्च, जो 27 मार्च का आपका CRPF ASI steno का जो एग्ज़ाम था वो फ़र्स्ट शिफ्ट में हो चुका है। तो आज के इस वीडियो में हम कुछ अधिकतम रियल प्रश्न मिल गए हैं तो उन्हीं को देखेंगे और जानेंगे कि एग्ज़ाम का लेवल कैसा आ रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। जो आज का हमारा पहला प्रश्न आया था, 2022 कुश्ती में स्वर्ण पदक कौन जीता था? तो बात करें अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में तो स्वर्ण पदक अमन सहरावत को मिला था। 16 वर्षीय अमन इस प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय पहलवान हैं। उन्होंने तुर्की के अहमद दुमान को फाइनल में 12-4 से मात दी थी। तो बात करें वहीं अंडर 23 की, तो ये इनका विजेता जो स्वर्ण पदक जीते थे वो कौन थे? अमन सहरावत। वहीं बात वहीं बात करें राष्ट्रीय खेल 2022 में अंडर 20 विश्व चैंपियनशिप अंतिम पंघाल ने कुश्ती में स्वर्ण पदक जीता था। जो स्वर्ण पदक जो कुश्ती में कौन जीता था? तो अंतिम पंघाल। वहीं बात करें भारत के रवि कुमार दहिया ने शनिवार को बर्मिंघम में राष्ट्रमंडल खेलों 2022 में पुरुषों की सत्तावन किलोग्राम पिस्टल कुश्ती में स्वर्ण पदक जीता था। जो बर्मिंघम में जो राष्ट्रमंडल खेल हुआ था तो उसमें रवि कुमार दहिया जीते थे और जो आपका अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप हुआ था तो उसमें आपका अमन सहरावत जीते थे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न था बजट 2022 में हिंदू धर्म के मानने वाले लोग की प्रतिशत कितनी थी, ये पूछा था। तो जो आपका भारत की कुल आबादी में 79.8% जो आपका हिंदू है, वहीं 14.2% मुस्लिम है। इसके बाद ईसाई 2.878 करोड़ मतलब 2.3% और सिख 2.08 करोड़ मतलब 1.7% है। बाकी बौद्ध और जैन धर्म को मानने वाली की आबादी एक प्रतिशत से भी कम है। जिसके मुताबिक हम आपको भारत की वर्तमान जनसंख्या, हिंदू धर्म और अन्य धर्म की गणना बताएंगे। 2022 में भारत की वर्तमान जनसंख्या जो थी आपका एक अरब उनचालीस करोड़ के आसपास है। ठीक, तो जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन के अनुसार आपका 80% जो ऑप्शन में था वो आपका राइट आंसर हो जाएगा 79.8% जो हिंदू की कुल आबादी है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला आया था कि मुस्लिम लीग की स्थापना किसने किया था, शायद ये आया था। तो इसकी स्थापना 1906 ईस्वी में आगा खान, ढाका के नवाब सलीमुल्ला और नवाब मोहसिन उल मुल्क के नेतृत्व में किया गया था। तो जो आपका राइट आंसर आगा खां हो जाएगा। वहीं आपका बात कर लेते हैं कुछ की पॉइंट्स की।
जो आपका इसमें बंगाल विभाजन का समर्थन किया था, स्वदेशी आंदोलन का विरोध किया और अपने समुदाय के लिए विशेष सुरक्षा उपाय और मुस्लिम मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचन मंडल की मांग की थी। तो वहीं मोहम्मद अली जिन्ना 1913 में मुस्लिम लीग में शामिल हुए थे। 1930 ईस्वी में इकबाल ने फ्रंटियर प्रांत बलूचिस्तान, सिंध और कश्मीर के संघ का सुझाव दिया। महासंघ के भीतर एक मुस्लिम राज्य के रूप में स्थापित हुआ। चौधरी रहमत अली ने 1935 ईस्वी में पाकिस्तान, बाद में पाकिस्तान शब्द का आविष्कार किया। तो मार्च 1940 ईस्वी में मुस्लिम लीग का लाहौर अधिवेशन हुआ। पाकिस्तान प्रस्ताव पारित किया गया और भारत सरकार अधिनियम 1935 में इस संघीय योजना की परिकल्पना की गई। वही आपका मुस्लिम लीग की स्थापना किसने किया था, ये एक प्रश्न बना था। उसके बाद बना था कि 2022 तक भारत में सबसे ज़्यादा अपराध दर किस राज्य में है, तो उच्चतम अपराध दर की बात कर ले तो वो आपका केरल में हो जाएगा चौदह सौ सतहत्तर पॉइंट टू। और सबसे कम अपराध दर की बात कर ले तो seventy sixty seven point two Nagaland में मौजूद है। पंजाब में अपराध दर पड़ोसी राज्य में हरियाणा हरियाणा का है, उसके बाद राजस्थान, उसके बाद हिमाचल प्रदेश तुलना में है, रही है। उसके बाद देख लेते हैं राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो एनसीआर के मुताबिक महिलाओं के अपहरण और, और अपहरण के मामले में उत्तर प्रदेश सबसे ऊपर रहा है। इसके बाद बिहार, उसके बाद महाराष्ट्र का स्थान रहा है। महानगरीय शहरों में मामले में देश की राजधानी दिल्ली तीन हज़ार नौ सौ अड़तालीस पंजीकृत मामले में सात सबसे आगे रहा है। तो एक क्वेश्चन बना था कि पानीपत का थर्ड बैटल से बना था, तीसरा युद्ध से, वो क्या क्वेश्चन बना था आप कमेंट करके हमें बता दें। अगर आपका आगे भी एग्जाम है तो आप हमें अपना रिव्यू सेंड कर सकते हैं, जो कि टेलीग्राम पर आप रिव्यू हम अपना सेंड कर सकते हैं हमें मैसेज करके। देख लेते हैं पानीपत के तीसरा बैटल को, पानीपत का तीसरा जो लड़ाई था सत्रह सौ इकसठ में अफगान आक्रमणकारी अहमद शाह अब्दाली और पुणे के सदा शिवराज भाऊ पेशवा के तहत मराठों के बीच लड़ा गया था। यह लड़ाई अहमद शाह अब्दाली ने सदा शिवराज भाऊ को हरा कर जीत ली थी। यह हार इतिहास में मराठों की सबसे बुरी हार थी। तो कब लड़ा गया था? सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। किसके किसके बीच? तो अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच, सदा शिवराज भाऊ पेशवा के बीच। अगला प्रश्न देख लेते हैं। एक प्रश्न था कि हड़प्पा सभ्यता के बारे में निम्नलिखित में से कथन कौन सा सही है, ये आया था शायद। तो आपका जो बात कर ले कथन वन की, तो आग, आँगन के चारों दिशाओं में घरों का निर्माण किया जाता था। और दूसरा कथन था शायद शायद घर के चारों ओर खिड़कियां खुली रहती थी। जो आपका पहला कथन वो आपका सही हो जाएगा, आँगन के चारों दिशाओं में घरों का निर्माण किया जाता था। अगला प्रश्न देख लेते हैं। चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा क्या परिवर्तन किया गया था? तो भारत का संविधान चालीसवां अधिनियम उन्नीस सौ तक फिर भी यह सुनिश्चित किया था कि संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकारों की सूची से हटाने से अल्पसंख्यकों की अपनी पसंद की शिक्षा संस्थानों की स्थापना करने और संचालन संबंधी अधिकारों का कोई प्रभाव न पड़े, ये सुनिश्चित किया गया था। अगला प्रश्न देख लेते हैं, आया था कि वर्ष 2023 तक सबसे कम कम साक्षरता वाला राज्य कौन सा है? तो आपका बात कर ले सबसे कम साक्षरता वाला राज्य तो जो आपका बिहार सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आया था कि पवन ऊर्जा में भारत किस स्थान पर है? शायद ये नहीं आया था, आया था कि कि भारत का कौन सा राज्य पवन ऊर्जा में प्रथम पर है, तो जो आपका तमिलनाडु था वो आपका सही आंसर हो जाएगा। पवन ऊर्जा ऊर्जा का एक अप, अपरंपरागत स्रोत है, इससे ऊर्जा भी कहते हैं। तमिलनाडु भारत में इन पवन ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक है। National Institute of Wind Energy की रिपोर्ट 2020 के अनुसार। जो आपका भारत की बात कर ले कि भारत में कौन कौन सा स्थान पर है, तो भारत विश्व का पांचवा सबसे बड़ा पवन बिजली उत्पादक है और इसका वार्षिक ऊर्जा उत्पादक आठ हज़ार आठ सौ छियानवे मेगावाट है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, वर्ष 2022 के लिए इनमें से किसे द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया गया था? तो जो आपका बात कर ले 2022 में किसे द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया गया था, तो जो आपका रेसलिंग के कोच राजा सिंह को द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया गया था, वो आपका राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड 2022 के दौरान दिया गया था। तो उन्होंने अन्य खेलों के कोचों को भी यह अवार्ड दिया था। अगला प्रश्न था कि संविधान में 22 भाषाओं का आंकन आंकन किस अनुसूची में है? तो वर्तमान में भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में, जो आपका राइट आंसर आठवीं अनुसूची हो जाएगा, 22 भाषाओं का मूल रूप से 14 भाषाओं का उल्लेख है, वो 22 भाषाओं को जान लेते थे। ये असमिया, बंगाली, बोडो, डोगरी, डोंगरी, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोनक, मथली मतलब मैथिली, मलयालम, मणिपुरी, नेपाल, मराठी, ओडिशा, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु और उर्दू शामिल हैं। अगला देख लेते हैं, अगला प्रश्न है, लॉर्ड डलहौजी ने सबसे पहले किसको ब्रिटिश राज में मिलाया था? तो बात कर लेते हैं, सिद्धांत के अनुसार विलय किया गया था कि प्रथम राज सितारा जो थे आपके सता सतारा के राज अप्पा साहब ने अपनी मृत्यु के कुछ समय बाद पूर्व ईस्ट इंडिया कंपनी की अनुमति के बिना एक दत्तक पुत्र बना लिया था। लॉर्ड डलहौजी ने इसे आश्रित राज घोषित कर इसे विलय कर लिया था। तो जो आपका राइट आंसर आपका सतारा हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, किस नृत्य में महिला गोल आकार में घेरा बनाकर नृत्य करती है? तो जो आपका घूमर नृत्य हो जाएगा वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसी नृत्य में महिलाएं गोल आकार बनाकर नृत्य करती है। तो घूमर जो आपका राजस्थान का एक लोक नृत्य है, इसका विकास भील जनजाति ने माँ सरस्वती की आराधना करने के लिए किया था। इसके बाद बाकी राजस्थानी बिरादरियों ने इसे अपना लिया था। तो वहीं बात कर लेते हैं, एक और नृत्य है, इससे मिलता जुलता है घुमरा नृत्य। तो ये या घुमरा नृत्य वो जो आपका उड़ीसा का एक प्रमुख लोक लोक नृत्य है, इसे लोक इसे लोक नृत्य के रूप में वर्गीकृत किया जाता है क्योंकि घुमरा का वेश सहित ड्रेस कोड आदिवासी नृत्यों को दर्शाता है। यह नृत्य कलाहारी जिले के लोक नृत्य में से एक है। तो दोस्तों अभी तक हमें इतने ही प्रश्न मिले हैं, अगर और हमें प्रश्न मिलते हैं, अगर आप एग्जाम देकर आ रहे हैं तो आप कमेंट में बता दीजिए कि और क्या-क्या प्रश्न आए थे। ठीक है, तो हम वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट शिफ्ट के वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।